Hello everyone, welcome back to my YouTube channel swad-e-behatareen। आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ paneer ki sabji जो बहुत ही आसानी से कम समय में बहुत ही टेस्टी, चटपटी और क्रीमी बनके रेडी होगी। तो चलिए देखिए ये कितनी टेस्टी और स्वादिष्ट लग रही है। बहुत ही आसानी से बहुत ही कम समय में बन जाएगी और घर पे रखे सामान से ही बन जाएगी। तो चलिए हम शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी को। इसके लिए मैंने ले लिया है एक पैन, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच तेल और हमें इसमें पनीर को थोड़ा सा फ्राई करना है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा हम इसे फ्राई कर लेंगे। तेल भी हमने सिर्फ दो चम्मच लिया हुआ है। तो बस इस तरह से करके, तो ये देखिए पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे और हमारे पनीर जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे। बस इतना ही हमें इनसे फ्राई करना है। अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो बस उसी पैन में मैं फिर से दो से तीन चम्मच तेल डाल रही हूँ और अब मैं इसमें डाल रही हूँ रफली कटी हुई तीन मीडियम साइज़ की प्याज को। कट नहीं करना है इसे, रफली ही कट करना है। तो ये देखिए इसे थोड़ा सा हम सौटे करेंगे और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ दस से पंद्रह कलियाँ लहसुन की और एक टुकड़ा मैं डाल रही हूँ इसमें अदरक, जिसे मैंने कट कर लिया है। चार से पाँच हरी मिर्च, आप चाहे तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा इन्हें सॉफ्ट करेंगे हम, बस इतना करेंगे कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो ऐसा करने के लिए हम इसे ढक के करेंगे तो ये जल्दी हो जाएगी। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ की टमाटर भी डाल देते हैं। हमें इन्हें बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, कुक नहीं करना है। देखिए बस टमाटर के लिए भी हम इसे ढक देंगे और पाँच मिनट में ये जो टमाटर भी है अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए पाँच मिनट हो गया है और टमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं जैसे, और फिर हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो बस मैंने उसे ग्राइंड कर लिया है। उसी पैन में मैं फिर से दो से तीन बड़े चम्मच तेल ले ले रही हूँ और मैं इसमें डाल रही हूँ खड़े मसाले, तेज़पत्ता और भी मैंने खड़े मसाले डाल दिए हैं सारे, जीरा, लौंग, दालचीनी। बस इन्हें थोड़ा सा चटकने देंगे और फिर इसके बाद जो ग्राइंड किए हैं ना हमने मसाले, प्याज और लहसुन अदरक का पेस्ट हमने बना लिया, हम उसे डाल देते हैं। तो ये देखिए अब ये इन्हें हम अच्छी तरह से भून लेंगे।
ये बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाती है। इसमें मैं डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच के करीब धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने डाला इसमें मैगी मसाला और हल्दी पाउडर और थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। आप मैगी मसाला की जगह इसकी जगह कोई भी किचन किंग मसाला या सब्जी मसाला कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैगी मसाला से टेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा और चटपटा आ जाता है। तो बस इसे चलाते हुए हमें इसे भून लेना है। तो ये देखिए तेल लगभग जो है छोड़ दिया है पैन ने और मसाला भी हमारा आधा हो गया है। तो अब हम मैं इसमें डाल देती हूँ उबली हुई मटर। इसे मैंने एक प्रेशर दे दिया था। इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो ये देखिए सारे मसाले, नमक और मटर को हमने मिक्स करके दो मिनट के लिए और हमें इसे ढक के पकाना है। तो ये देखिए मसाले और मटर अच्छी तरह से आपस में मिल गए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ घर के दूध की मलाई। आप इसकी जगह काजू के पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे भी सब्ज़ी का टेक्सचर जो है वो बहुत ही क्रीमी और टेस्टी होगा। इन सभी को अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है अब। बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं हुआ है, आपने देखा। बस हम इसे ढक के दो मिनट और कुक कर लिए और फिर अब जो है हम इसमें पनीर डाल देते हैं। बढ़िया, अब हम इसे चलाते हुए मिक्स कर लेंगे और मसालों के साथ दो मिनट के लिए इसे भी भून लेते हैं पनीर को भी। बहुत ही अच्छी टेस्टी स्वादिष्ट सब्जी बनकर रेडी हो जाती है। बहुत ही कम समय में हमें इसे ढक के पकाएँगे, ईंधन हमारा कम लगता है। तो ये देखिए अब हम इसमें जो है थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
बस हमने इसमें पानी डाल दिया है अपनी सब्ज़ी के अकॉर्डिंग। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और अब हम इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए कुक कर लेंगे। तो ये देखिए, पाँच मिनट बाद हमारी सब्ज़ी का टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया आ गया है। इसे खोल करके दो मिनट और हम ऐसे ही गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और ये देखिए हमारी सब्ज़ी क्या क्रीमी और टेस्टी बन के रेडी हुई है। बहुत ही टेस्टी और ये देखिए इसकी थिकनेस देखिए आप, बहुत ही स्वादिष्ट बनी है सब्ज़ी। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.